दोस्तों, यूनिवर्सिटी व कॉलेज में पढ़ने वाले बीए, बीएससी, बीकॉम व एमए, एमएससी, एमकॉम के छात्रों के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर बताइए कि इस बार जो परीक्षाएँ होने वाली हैं वो Objective यानी कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन आएँगे या फिर सब्जेक्टिव यानी कि लिखित परीक्षाएँ होंगी। तो इसी के बारे में सही और प्रूफ के साथ मैं आप लोगों को जानकारी देने वाला हूँ, क्योंकि आप लोग बहुत सारी न्यूज माध्यम से, बहुत सारे न्यूज़ चैनल के माध्यम से बहुत ज़्यादा भ्रमित हैं कि आखिर क्या सिस्टम है क्या नहीं है। तो सही जानकारी के लिए आप लोगों को वीडियो को पूरा देखना होगा। इस वीडियो के बाद आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन और किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं है। शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे पहले हम आपको बता दें कहां पर परीक्षाएं यानी कि किन छात्रों की परीक्षाएं Objective और सब्जेक्टिव होंगी। आप सभी को मैं बता दूं कि नई शिक्षा नीति के हिसाब से सभी यूनिवर्सिटियों के लिए बताया गया था सभी जगह परीक्षाएं सब्जेक्टिव यानी लिखित होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर वो भी बताया गया था कि जो यूनिवर्सिटी व कॉलेज है अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं, सिचुएशन के हिसाब से, माहौल के हिसाब से वो चाहे सब्जेक्टिव या Objective Exam करा सकते हैं। तो सबसे पहली बात यह है, जो बीए फर्स्ट ईयर वाले छात्र हैं, फर्स्ट सेमेस्टर वाले हैं, उनकी जो परीक्षाएं कहाँ किन यूनिवर्सिटियों में Objective होंगी और किन में सब्जेक्टिव होंगी। तो जैसे कि कानपुर यूनिवर्सिटी जो कि छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी के नाम से फेमस है, यहाँ पर इसमें जितने भी कॉलेज में जितने भी छात्र हैं उनकी जो परीक्षाएं BA, BSc, BCom first year के फर्स्ट सेमेस्टर वाले के छात्रों की परीक्षाएं Objective यानी कि बहुविकल्पीय होंगी। दूसरी यूनिवर्सिटी है पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में जितने भी कॉलेज हैं उसमें समृद्ध जो भी बीए, बीएससी, बीकॉम के छात्र उनकी भी परीक्षा जो है वो बहुविकल्पीय बेस पे होंगी, यानी कि एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे, जो सही होगा उसे ओ एम आर सीट मिलेगी, उस पर आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर जो रहेगा चार में से जो राइट रहेगा उसे आप लोगों को गोला बनाना होगा कि ये क्वेश्चन इसमें का ये आंसर सही है। और अगली यूनिवर्सिटी है कि राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी में जो परीक्षाएं होने वाली हैं वो लिखित होने वाली हैं, यानी क्वेश्चन पेपर मिलेगा, उसमें कुछ क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय, कुछ लघु उत्तरीय और कुछ विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें से आप लोगों को बताया जाए उसमें से जो क्वेश्चन है उनके आंसर आप लोगों को उत्तर पुस्तिका मिलेगी, उसमें लिखना होगा। तो अभी तक जो ऑफिशियल नोटिस आई है उसमें सिर्फ अभी तीन ही यूनिवर्सिटी इंक्लूडेड हैं, जो कि कानपुर और पूर्वांचल यूनिवर्सिटियों में बीए के जो छात्र हैं उनकी परीक्षाएं जो बीए, बीएससी, बीकॉम की जो परीक्षाएं हैं वो बहुविकल्पीय होंगी और राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटियों में लिखित परीक्षाएं होंगी, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और अभी तीन ही यूनिवर्सिटियों ने एग्जाम की स्कीम ही जारी की है, तो स्कीम से ही पता चलता है जो कि स्कीम जारी हुई पूर्वांचल यूनिवर्सिटी की और कानपुर यूनिवर्सिटी की, तो उसमें लिखा था कि आठ बज के, ठीक है, आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक आप सभी की परीक्षाएं होंगी। तो उससे ये साबित होता है कि डेढ़ घंटे का टाइम मिल रहा है, तो डेढ़ घंटे में लिखित परीक्षाएं तो हो नहीं सकती, उसमें Objective हो सकती हैं, ठीक है, तो इसलिए उसमें Objective होंगी। और जो राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी है उसमें परीक्षा का जो टाइम टेबल दिया गया है, मान लीजिए आठ बजे से ग्यारह, ठीक है, आठ से साढ़े, सॉरी ग्यारह का टाइम दिया गया है, आठ से परीक्षा फिर होंगी, ग्यारह पे समाप्त होंगी, तो इसमें तीन घंटे का टाइम मिल रहा है। तो इसलिए साबित होता है कि यहाँ पर परीक्षाएं लिखित होंगी। ये तीन यूनिवर्सिटियों से ट्रू जानकारी मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, यहाँ पर जो मैंने बताया इसी हिसाब से परीक्षाएं होंगी।
जो अदर यूनिवर्सिटी है, जैसे कि चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी, दीनदयाल उपाध्याय यूनिवर्सिटी, ठीक है, और आगरा यूनिवर्सिटी और भी राजस्थान की यूनिवर्सिटी हैं और प्रदेश की यूनिवर्सिटी जो भी है, वहाँ से संबंधित अभी ऐसी कोई जानकारी नहीं आई है कि आप सभी की परीक्षाएं Objective होंगी या सब्जेक्टिव होंगी। तो वो छात्र जो अदर यूनिवर्सिटी के इन यूनिवर्सिटी को छोड़ के वे अभी थोड़ा वेट करें, जैसे भी नोटिस आएगी हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। अभी मैं नहीं कह सकता हूं कि आपकी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं Objective पे होंगी या सब्जेक्टिव होंगी। तीन की गारंटी ले रहा हूं, तीन में ऐसे ही प्रोसेस होगा, ठीक है। और जैसे भी एक आप लोगों को मैं आइडिया बता देता हूं जिससे आप लोग पहचान सके जब भी स्कीम आए आप लोगों की। तो आप लोगों की अगर एग्जाम की स्कीम आ जाती है यूनिवर्सिटी से, तो उसमें अगर टाइम लिखा है कि आठ बजे से, मान के चलिए आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक परीक्षाएं होंगी, तो आप लोग की यूनिवर्सिटी में जो परीक्षाएं हो, जो क्वेश्चन आएगा आप लोगों का वो Objective बेस पे, यानी कि ओएमआर सीट पे एग्जाम होने वाला है, यानी कि टिक लगाने वाला। अगर आप लोगों को आठ बजे से ग्यारह बजे का आप लोगों की स्कीम में जब आप लोग जारी होगी उसमें ये लिखा होगा तो आप लोगों की परीक्षाएं लिखित होंगी, ये समझ लीजिए। तो ये आइडिया है फिलहाल, ये जो मैंने जानकारी दी हंड्रेड परसेंट ट्रू है। आप लोगों को कहीं और कुछ देखने की जरूरत नहीं, बस इसी हिसाब से चलिए, एग्जाम की तैयारी करिए। जो भी नोटिस आएगी, जिस भी यूनिवर्सिटी स्कीम आएगी, कोई भी अपडेट आएगी, हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे, ये हमारे ऊपर छोड़ दीजिए बस, ठीक है। यही जानकारी देनी थी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, तो कमेंट आपके लिए खाली है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वीडियो उसका, Telegram का, ज्वाइन हो जाइए, ठीक है।